प्रक्र समाजवादी नेता गरीबों की आवाज और खास तोर पे हमारे पिता से जो संबंद रहे होंके पिता के नहीं रहने के बाद जो मार्दर्शन जो गाइडलाइन्स जो उनका रहा हम कभी अपने आपको अकेला नहीं समझते था आज उनके निधन की खबर सुनकर के हम लोग सब लोग जो है मरमाहत हैं दुखी हैं और को शब्द नहीं है जिस शब्द को हम लोग जो है वख्या कर सके लेकिन लंबे समय से करोना पॉजिटिव होने के बाद निमोनिया की शिकायत थी पट्टा के एम्स में जब भरती हुए तो हमारी बात हुए डॉक्टरों से भी बात हुए अब लोग सब लोग कामना करते ते जल्दी स्वास्ट वके ठीक वके वापस है फिर आनद फानन में जब डिल्ली गए हमारी जब बात हुई जब वो डिल्ली जिस दिन एम्स में एडविट हुए उस दिन भी हमारी फोन पर उनसे चर्चा हुई बात हुई पुरी बॉड़ी चेकप कराने के लिए वो डिल्ली गए थे टेस्ट रिपोर्ट आना था और कुछ चंद दिन पहले जो है हम डिल्ली उनसे खास तोर पर मिलने गए थे डिल्ली की एम्स में और हमारी मुलकात भी हुए लगबर देट दो घंटा हमारी उनसे मुलकात हुई हर एक बिंदू पर उनसे चर्चा की गए और हमने उनसे यही कहा कि आप जल्द स्वस्थ हो करके आप चल्दी वापस आईए कि उन्होंने यही कहा कि जल्द स्वस्थ हो करके हम आएंगे और बिल्कुल अकेला करके चले गए हम लोगों को यह हम लोगों को यह उमीद दी थी कि इतनी जल्दी यह ख़बर आएगी लेकिन हाला कि हमारी जो डॉक्टरों से जो बातीत लगतार चलती रही उनसे क्यों सब्सक्रेइब तो हमको जो डॉक्टरों ने वहां के बताया कि उनको लिंग्स कैंसर है की समस्या रही यह बात पता थी लेकिन जो है पब्लिक पे ये मेसिज ना जा कि इनको लंग कैंसर है कि लाज जो है वो चल रहा था इसलिए हम लोगों ने इसकी चर्शा कहीं नेगी और हमारा कर्टा भी बनता था फर्ज बनता था कि उसे मिले कि उज्जा का केंद्र रहें वो और कभी भी मतलब हमारा भी जो रिष्टा रहा समाजिक राजिती चर्चाय तो चलती रहा करती थी लेकिन एक पड़ावारिक संबंद हम लोगों की बीद लगतार कायम रहा इस मुश्की घरी में जब हमारे पिता हमारे साथ शार में तो हमेशा उर्जा देने का काम मनुबल को बढ़ाने का काम उन्होंने किया कि मुझे याद है कि जब सरकार जब बदली जब मितीश कुमार जी ने स्टीफा देने का काम किया था कि स्टीफा देने के बाद बीच में आप सब लोगों को पता है कि सी बी आई इडी इंकम टाक्स का ब्रेड जो परा था तो सबसे पहले आदन्य रग्वांस भाबू ने आकर कि होसला बढ़ाया था उस समय भी आदन्य लालुजी राची के कोट के ट्राइन में वहां थे त कि और हम लोग जब चर्चा चल रही थी एंस में तो ऐसा लग नहीं रहा था कि यह स्थिए यह नौबत आईगी बड़ा होसला उस समय भी राच डिल्ली के एंस में में मेरा बुलंद किया और उस समय भी कह रहे थे कि मैं आऊँगा और मिल कर दिए प्रकर एक समाजवादी नेता की रूप में रहा है और हमेशा जानते हैं कि उनका राज्यती का नुभाव जो रहा है बड़ा लंबा रहा है प्रकर एक समाजवादी नेता की रूप में रहा है और हमेशा जमीनी स्थर पर वह रहे करके काम करते थे लोगों से जुड़े हुए थे गरीबों से किसानों से मज़दूरों से एक संघश करने की जो उर्जा उनमें रही है वह हम लोग कभी इंकार नहीं कर सकते हैं उनसे काफी कुछ हमको सीखने को मिला इसलिए बड़ी दुख की बात है अभी हमारे उनकी पुत्र से भी बात हुई जब ये खबर न्यूस चैनलों में चल रहा था कि रगवांस बाबू नहीं र हुआ था हमको उनके पुत्र सत्रप्रकाश जी से हमारी बात हुई है और इस बात को लेकर के सब लोग जो है मरमाहत है तो इसमें को हम चाहेंगे कि उनकी आत्मा को जो है शांती मिले और इस दुख के घरी में हम उनके परिजनों के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं और जो प्रगवन जी का जो शक्तना था उसको आगे ले जाने का हम लोग काम करेंगे